हेलो फ्रेंड्स ये पांच तरह के शूज स्टेंड आते हैं जिसमें आप लोगो काफी डाउट रहता है कि कौन सा कब यूज करना चाहिए कौन सा हमारे काम की चीज है और कौन सा लेना चाहिए तो इसके डाउट क्लियर करने के लिए ये वीडियो है इसको आप पूरा देख सकते हैं कि यही दूर यही प्लेट लगी हुई है और सिंपल इस पर शूज आ जाएगा यह तो हो गया अगर आपके पास प्लेण वाल है आपका नए काम है तो पुराना भी है लेकिन प्लेंव अगर आपके पास आप उसकाव लगवा सकते रावा बैट भी लगवा सकते है तोड़ा चशेप इसका अच्छा दिया हुआ है एंग तो इसमें लुक थोड़ा सा अच्छा आता है यह भी सिम्पली इस तरह से यह बहार है जाएगी गार इसल देख सकते हैं यह दिखने मैं काफी आच्छा लगेगा यह अप इस तरह से वाल पर लगाएं chrono और इस पे शूज रख सकते हैं ठीक है तो यह तीन आइटाम आपके हो गए और इसके बास फूर्थ आइटाम आता है कि स्लोप स्टेंड स्लोप स्टेंड में फायदा है कि आप शूज को इस तरह से टेल्ट करके आप रख सकते हैं इसका व्यू में आपको दिखा देता हूं क तो इस तरह से दिखेगा आप स्क्रीन पे देक सकते हैं आपर पे लगाना व्युटल नियुक्त चाहें इसको हिपार कर सकते हैं इत्तना प्रसाती इस पर शूज इसली है जायेका इस तरह से सिधह करें ऐसा पहले से glass के shelf लगे हुए हैं आपको उसमें खरचा वेश्थ नहीं करना चाहते हैं तो आप इस तरह से यह यूज कर सकते हैं इसमें शिंपली जूते इसतरह से खड़े हो जाते हैं इस तरह से आप देख सकते हैं और इस वाले आइटम में भी आप इस तरह से shoes इसमें खड़ा पर की तरफ मुह कर लिजे चाहे नीचे की तरफ मुह कर लिजे यह जब आपका यूज होगा जब आपके पास ग्लास के शेल्फ लगे हुए एक मेड़ी दरा ना चालना यह आप देख सकते हैं ग्लास का शेल्फ लगा हुआ इस तरह से रख सकते हैं पूराने सभी शॉप में आपको यह देखने को मिलेगा शेल्फ आल्रेडी तो आप इस पर रखे और इस पर शूज इजिली इस पर रख सकते हैं तो आपका काफी नीचे बेस होना ज़रूरी है और बाकी किसी भी आइटम यूज कर सकते हैं डायरेक्ली दो-दो स्क्रूव इसमें करना रहेंगे और आप इस तरह से चारो आइटम ईजिली इस पर सकते हैं आइटम को बाय करने के लिए आपको लिंक दिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी प्लिक करेंगे उस पर पहुच जाएंगे अमेजन पर आप cash on delivery ले सकते हैं लेकिन आप डायरेक्ट लेंगे तो आपको cash on delivery नहीं मिलेगी प्रिपेट पेमिंट ही होगा उसका रिजन यह है कि cash on delivery में लोग सामान मंगा लेते हैं उसके बाद वह अगर नहीं लेते हैं तो हमारा रस्ते में माल 15-20 दिन के लिए अटक जाता है ठीक है अगर आप cash on delivery चाहते हैं Amazon से ले सकते हैं उसमें को issue नहीं है और Amazon पर आपको rates थोड़े से हाई मिलेंगे डायरेक्ट लेने पर आपको rates थोड़े से reasonable मिलेंगे ठीक है